नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों आशा करता हूं कि आप सभी अपने स्थान पर कुशलपूर्वक होंगे। और जो कि करंट सिचुएशन चल रही कोरोना की, तो आप अपने आप को और अपने फैमिली को उससे बचा कर रखिए। और Atomy इंडिया की जो लेटेस्ट न्यूज़ है उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। Atomy में अब तक क्या हुआ, दो से ढाई साल तक क्या हुआ और आगे Atomy में क्या होने वाला है। Atomy की जो लॉन्चिंग डेट है वो कब की है। आज Atomy इंडिया के एमडी मिस्टर शेख इम्तियाज़ अली ने लाइव फेसबुक पर क्या आए हैं और फेसबुक पर आकर के उन्होंने लाइव बोला है, ठीक है, कि Atomy बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाला है इंडिया के अंदर। और आप लोग अपनी टीम क्रिएट करते रहिए और कोरोना से सभी लोग बच के रहें। और Atomy इंडिया की जो लॉन्चिंग की जो प्लानिंग है और अब तक Atomy इंडिया में क्या क्या प्रोग्रेस हुआ है उसके बारे में हम आपको इस वीडियो के अंदर जानकारी देंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया करके इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको latest Atomy information time to time मिलती रहे। और अगर आपने अभी तक Atomy ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपको Atomy team warrior education and training का पूरा सपोर्ट मिलेगा Globally. चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अब। आज Atomy इंडिया के एमडी मिस्टर शेख इम्तियाज़ अली ने क्या कहा Atomy की करंट सिचुएशन के बारे में और लॉन्चिंग के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि आज Atomy के जो एमडी है मिस्टर शेख इम्तियाज़ अली ने डिस्कस किया है कि Atomy बहुत ही जल्दी लॉन्च होने जा रही है दोस्तों, ठीक है। बहुत अच्छी न्यूज़ है, बहुत ही गुड न्यूज़ है। बाई फेस आकर के उन्होंने कहा है कि Atomy बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाली है और उसकी जो लॉन्चिंग प्लानिंग है, लॉन्चिंग स्ट्रेटजीज है, उनके बारे में आज डिस्कस किया उन्होंने, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कि Atomy का जो रजिस्ट्रेशन है पिछले दो ढाई साल से चल रहा है इंडिया में। और कोई भी जब बड़ी कंपनी इंडिया के अंदर लॉन्च होती है या कोई भी इंटरनेशनल कंपनी, बहुत ही बड़ी कंपनी, वेल प्रूव्ड कंपनी, एक बहुत ही फेमस कंपनी जब इंडिया जैसे बड़ी कंट्री के अंदर लॉन्च होती है तो इंडिया का मार्केट बहुत बड़ा है, जैसा कि आप सभी को पता है। और एक बड़े मार्केट को कवर करने के लिए किस तरीके से सक्सेसफुली एक ग्रांड ओपनिंग की जाए इंडिया के अंदर, तो उस प्लानिंग के तहत Atomy ऑफिशियल्स इंडिया में काम कर रहे हैं, काफ़ी हार्डवर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने क्या क्या चीज़ें बताई है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा करंट डाटा। आपके मन में भी इच्छा होगी कि भाई Atomy इंडिया में कितने यूजर्स रजिस्टर्ड हो चुके हैं अभी तक। तो ये करंट डाटा है, जैसा कि आप देख सकते हैं 2016 से लेकर के 2020 तक, 2020 आज यानी कि 20 मई 2020 तक का जो डाटा है आपकी स्क्रीन के ऊपर है। तेरह लाख बानवे हज़ार तीन सौ तेरह members as a consumer member registered हो चुके हैं, जिसमें से 78% मेल्स हैं और 22% फीमेल्स हैं, लीडर्स हैं, ठीक है। और जो तेरह लाख बानवे हज़ार तीन सौ तेरह मेंबर्स है, उनकी आईडी अभी as a consumer member register हुई है, जितने भी लोग रजिस्टर्ड हुए हैं, और आपकी आईडी एडीएन में कन्वर्ट होनी है Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर में, जो कि केवाईसी होने के बाद आपकी आईडी को एडीएन नंबर दिया जाएगा। जो आपका यूज़र आईडी है वही एडीएन नंबर रहेगा, Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर। तो वेट कीजिए, बहुत ही जल्दी केवाईसी और डाटा माइग्रेशन की प्रोसेस स्टार्ट होगी। आपको ऑफिशियली एमडी बताएंगे कब से होगी, ठीक है, उसके लिए वेट करना है आपको। नेक्स्ट, और जो अभी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चल रहा है और तेरह लाख से ज़्यादा लोग अप्रोक्सीमेट चौदह लाख के आसपास रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं और बहुत ही जल्दी डेली बेसिस पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस फास्टली बढ़ रहा है। और ये है ऑल ओवर इंडिया का data, north east west central का जो डाटा है आप देख रहे हैं, north west south north east east central, जो ऑल ओवर इंडिया के जो सिक्स पार्ट्स कर रखे हैं as per direction wise, as per Disha wise. तो आप देख सकते हैं कि किस पार्ट में कितने यूजर्स रजिस्टर्ड हो चुके हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा 28% रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं इसके ईस्ट में, ठीक है। उसके बाद 19% नॉर्थ ईस्ट में हुए हैं और फिर सेंट्रल इंडिया में 19.2 और फिर नॉर्थ इंडिया में सेवनटीन ट्वेल्व पॉइंट नाइन सॉरी, और वेस्ट में 12.3 और साउथ में 8.2। सबसे कम परसेंटेज साउथ में है, यानी कि कर्नाटका, तमिलनाडु और कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला। तो साउथ इंडिया के अंदर Atomy के सबसे कम रजिस्ट्रेशन है, सबसे कम यूजर्स हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, ये जो पूरा पैराग्राफ है इसके बारे में अलग अलग स्टेट वाइज ये डाटा देख दिखाई दिया गया है इसमें। तो आप इस डाटा को देखिए कि आप किस स्टेट में फॉल करते हैं और आपके स्टेट में कितना परसेंट Atomy के जो मेंबर्स हैं वो रजिस्ट्रेशन हो चुका है उनका। तेरह लाख बानवे हज़ार तीन सौ तेरह में आपके स्टेट में कितना परसेंटेज रजिस्ट्रेशन अभी हो चुका है, तो उस पर फोकस कीजिए आप अपनी टीम के ऊपर। नेक्स्ट, अब बात करेंगे हम जो आज का हमारा मेन टॉपिक है, Atomy इंडिया लॉन्चिंग प्लानिंग। तो दोस्तों ये जो ओपनिंग टाइमलाइन स्टेटस दिया गया है ये अप्रोक्सीमेट है, ठीक है, ये फिक्स नहीं है। जैसा कि आप सभी को पता है कि कोरोना कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन इंडिया में चल रहा है और मैक्सिमम कंपनीज के ऑफिस क्लोज हैं और Atomy ऑफिशियल्स को अपने घर से काम करना पड़ रहा है, जैसा कि मिस्टर अली ने बताया आज। तो आगे की सिचुएशन डिपेंड करता है कि इंडिया में बहुत जल्दी स्टेबल हो जाएगी। हम इच्छा करेंगे, दुआ करेंगे भगवान से कि बहुत ही जल्दी ये कोविड ख़त्म हो जाए इंडिया से और Atomy बहुत ही जल्दी स्टार्ट हो जाए, ठीक है। तो इसमें क्या क्या है उसके बारे में मैं डिस्कस करूँगा। लेफ्ट साइड पे मेंबर माइग्रेशन जो ग्रीन कलर का देख रहे हैं, member verification, centre application, new member registration, shopping mall open और ग्रैंड ओपन।
जो फर्स्ट है एक्सपेक्टेड शेड्यूल एज वाज, जो पहले का शेड्यूल था वो देखिए आप, और चेंज शेड्यूल है उसके बारे में डिस्कस करेंगे थर्ड कॉलम में, ठीक है। राइट में जो रेड मार्क है रीजन फॉर चेंज, इसमें सबसे लास्ट में डिस्कस करेंगे। तो मेंबर रजिस्ट्रेशन और मेंबर माइग्रेशन, जो साउथ कोरिया की वेबसाइट पे अभी तक जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चल रहा है वो सारा का सारा डाटा इंडिया की वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन होना है अभी। तो उसके लिए माइग्रेशन ऑफ मेंबर्स का जो डाटा है, माइग्रेशन की जो प्रक्रिया है, साउथ कोरिया से जो इंडियन लीडर्स का जो डाटा है वो माइग्रेट होना है Atomy इंडिया की वेबसाइट पे। तो वो काम कब से स्टार्ट होगा? सोलह छः यानी कि सोलह जून के आसपास दस बजे से एक्सपेक्टेड इन्होंने किया है। सोलह जून के आसपास डाटा माइग्रेशन का काम स्टार्ट होना है। अप्रोक्सीमेट डेट एंड टाइम यहाँ पे दिया गया है। नेक्स्ट है मेंबर वेरिफिकेशन। मेंबर वेरिफिकेशन का मतलब है केवाईसी। जो मेंबर वेरिफिकेशन प्रक्रिया है वो स्टार्ट होगी सोलह जून से, ठीक है, और छः महीने तक चलेगी वो। सोलह जून से लेकर के दिसंबर तक वो प्रक्रिया चलती रहेगी कंटिन्यूसली। जिस लीडर का केवाईसी हो जाएगा, जो अपना बैंक डिटेल्स अपलोड कर देंगे, वही लीडर Atomy के ऑनलाइन शॉपिंग मॉल से आइटम परचेज कर पाएंगे और अपना बिजनेस आगे बढ़ा पाएंगे। तो आपसे गुजारिश है, आप अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक डिटेल्स अपने पास रखिए मेंबर वेरिफिकेशन के लिए। नेक्स्ट है सेंटर एप्लीकेशन। Atomy इंडिया जब लॉन्च होगी, लॉन्च होने से पहले सेंटर एप्लीकेशन के लिए अगर आपकी टीम का टॉप लीडर रॉयल क्लब का मेंबर है, स्टार मास्टर एंड अबोव है, तो वो साइन करने के लिए ऑथराइज है आपकी टीम के जो लीडर्स सेंटर लेना चाहते हैं, फ्रेंचाइजी लेना चाहती है, जिसके ऊपर सिक्स परसेंट आपको कमीशन मिलेगा। एक महीने में जितने प्रोडक्ट्स उस सेंटर के अंदर ऑनलाइन परचेज होंगे उसके ऊपर जो पीवी का सिक्स परसेंट आपको मिलेगा। तो उसकी जो प्रक्रिया है सेंटर एप्लीकेशन की वो सोलह सात बीस से शुरू होगी, यानी कि सोलह जुलाई से शुरू होगी। Next new member registration on Indian website expected है बीस जुलाई से। बीस जुलाई से इंडिया की वेबसाइट के अंदर न्यू मेंबर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे, जो कि अठारह साल की एज होगी उसके अंदर, ठीक है। तो एज का अप्रोक्सीमेट अठारह ही होनी चाहिए जैसा कि बताया गया है पहले। Okay, next shopping mall grand open कब होगा? सितंबर से नवंबर के बीच। दोस्तों ये सितंबर से नवंबर के बीच का अप्रोक्सीमेट पीरियड दिया गया है, तीन से चार महीने का जो टाइम बताया है मिस्टर अली ने, ये अप्रोक्सीमेट बताया है, मैक्सिमम टाइम बताया है इन्होंने, ठीक है। और अगर Atomy की सारी प्रक्रियाएं, सारी प्रोसेस सब कुछ पहले हो गया और सिचुएशन यहाँ पे कंट्रोल में रही, इंडिया में कोरोना ख़त्म हो गया, तो सितंबर से पहले भी ये लॉन्च कर सकते हैं। तो ये जो तीन से चार महीने का टाइम दिया गया है ये अप्रोक्सीमेट टाइम मान के चलिए, final date time to time जो इंडिया के एमडी हैं वो ऑफिशियली आपको बताएंगे, ठीक है। तो तब तक आप अपनी टीम जारी रखिए।
नेक्स्ट है ग्रांड ओपन। ग्रांड ओपन का मतलब ये है कि जब Atomy इंडिया के अंदर लॉन्च होगा तो फर्स्ट थ्री मंथ में जितने भी लोग सेल्स मास्टर मास्टरशिप बोनस के लिए क्वालिफाई करेंगे उन सबको रिकॉग्निशन के लिए Atomy के सीईओ मिस्टर हैनगिल स्पार्क और इंटरनेशनली काफ़ी बड़े बड़े लीडर्स इंडिया के अंदर आएंगे। तो ग्रांड ओपन का जो सेमिनार है, बहुत बड़ा सेमिनार होना है, उसके अंदर सभी को सम्मानित किया जाएगा। तो ग्रांड ओपन का 2021 में इन्होंने बोला है, यानी कि जनवरी फरवरी मार्च फर्स्ट क्वार्टर में एक्सपेक्टेड है, ठीक है। तो आप मेहनत कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप और आपकी टीम के लोग मास्टरशिप लेवल अचीव करें, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे मिस्टर इम्तियाज़ अली ने क्या क्या आज बताया उसके बारे में पॉइंट्स करेंगे, क्योंकि उनको बाई फेस आना पड़ा, इसलिए आना पड़ा कि आप सभी लोगों को विश्वास हो जाए कि Atomy बहुत जल्दी इंडिया में आ रही है। जो करंट सिचुएशन चल रही थी वो किस कारण थी, कोविड नाइन्टीन की वजह से, उसके बारे में इन्होंने बताया है। जैसा कि आपको पता है कि लॉकडाउन इंडिया में चल रहा है अभी मार्च से, ठीक है। और कोविड नाइन्टीन में सबसे पहले आप अपने आप को सेफ रखिए और आप अपने फैमिली को सेफ रखिए, और आप अगर आप सही रहोगे तो बिजनेस कर पाओगे आगे, ओके। और साउथ कोरिया में जैसे फरवरी 20 में, इस साल फरवरी में वहाँ पे कोरोना स्टार्ट हुआ था, तो Atomy के जो प्रोडक्ट के जो सैंपल थे वो साउथ कोरिया से इंडिया आने थे, वो हो गए डिले। जैसे कोरिया में सिचुएशन स्टेबल हुआ तो इंडिया में फिर लॉकडाउन हो गया, तो यहाँ पे लॉजिस्टिक सपोर्ट, फ्लाइट्स वगैरह सब कुछ बंद हो गया, तो वो सैंपल इंडिया में टाइम से नहीं आ पाए। नहीं तो Atomy लॉन्चिंग का जो एक्सपेक्टेड शेड्यूल अप्रैल के आसपास था वो एग्जीक्यूशन का, लेकिन प्रोडक्ट सैम्पलिंग जो अंडर प्रोसेस थे, कुछ प्रोडक्ट सैंपल आ नहीं पाए टाइम के ऊपर, तो सैंपल के चक्कर में वो डिले हो गया, ठीक है। तो Atomy को सारी एक्टिविटी साउथ कोरिया के अंदर शट डाउन करनी पड़ी फरवरी के अंदर, और जो सैंपल के जो प्रोडक्ट थे वो इंडिया में टेस्टिंग के लिए, अप्रूवल के लिए नहीं पहुंच पाए, ठीक है, ठीक है। तो फरवरी में लॉकडाउन वहाँ पे ख़त्म हुआ, उसके बाद सेम टाइम मार्च में यहाँ पे इंडिया में लॉकडाउन स्टार्ट हो गया और सारी फ्लाइट और कार्गो जो सर्विसेज है वो यहाँ पे क्लोज हो चुकी थी, और जितनी भी लॉजिस्टिक सर्विस थी वो सभी क्लोज हो चुकी थी, और सो सैंपल यहाँ पे टाइम पे नहीं पहुँच पाए, तो इस वजह से वो डिले हुआ है। और Atomy का फुल्ली प्रिपरेशन जो था वो अप्रैल में लॉन्चिंग का था, लेकिन वो डिले हो गया, ठीक है। और वेबसाइट और ऑल एक्टिविटी जो भी है, ठीक है, क्योंकि Atomy का ऑफिस भी क्लोज हो चुका था तब तक, जितने भी कंपनियां थी लॉकडाउन के अंदर सब क्लोज थी इंडिया के अंदर। तो अभी गुड न्यूज़ ये है, आज जो एमडी ने बताया है, 61 प्रोडक्ट कॉस्मेटिक्स कैटेगरी के और लिविंग कैटेगरी के अप्रूव हो चुके हैं, पास हो चुके हैं। 48 प्रोडक्ट्स अंडर रजिस्ट्रेशन है अभी, 48 प्रोडक्ट्स का रजिस्ट्रेशन चल रहा है, 61 प्रोडक्ट पास हो चुके हैं कॉस्मेटिक्स और लिविंग कैटेगरी के, जो कि बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। तो आप सोचिए Atomy प्लान कर रही है कि मैक्सिमम प्रोडक्ट लॉन्च हो इंडिया में, मैक्सिमम मोर देन 100 प्रोडक्ट के साथ लॉन्च हो रही है, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है दोस्तों, ठीक है। और 6 फूड कैटेगरी के प्रोडक्ट्स वो अंडर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है अभी, उनका काम चल रहा है और 2 महीने के अंदर फूड की कैटेगरी के कुछ प्रोडक्ट अप्रूव हो जाएंगे, आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। और वो लैब टेस्टिंग के अंदर उनके सैंपल्स लैब टेस्टिंग में चल रहे हैं, अभी अंडर प्रोसेस है। नेक्स्ट दो महीने के अंदर आपको उसके बारे में ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो Atomy इंडिया जो फाइनल एक्सपेक्ट कर रही है सितंबर 2020 में लॉन्चिंग की, ये मैक्सिमम टाइम पीरियड है। तो Atomy चाह रही है कि सितंबर तक सभी लीडर्स का पे आउट स्टार्ट हो जाए, कमीशन स्टार्ट हो जाए, ठीक है। तो लॉजिस्टिक कंस्ट्रक्शन, जैसा कि मिस्टर अली ने बताया, लॉजिस्टिक कंस्ट्रक्शन भी अभी अंडर प्रोसेस है, कुछ टाइम के लिए होल्डअप हो गया था। उन्होंने लॉजिस्टिक गोदाम जो बना रखा है, जहाँ पे जितने भी प्रोडक्ट्स आएंगे स्टोरेज वहाँ पे बनाया जाएगा, और जो स्टोरेज का जो रैक का काम होता है, और रैक भी फॉरेन कंट्री से मंगवाए जाते हैं, कहीं ना कहीं वो काम हैम्पर हो गया था लॉकडाउन के चक्कर में, ठीक है। और फोरक लिफ्टिंग, जो बड़े बड़े फोरक लिफ्टिंग में प्रोडक्ट्स को उठाने का जो क्रेन्स वगैरह होती है, फोरक लिफ्टिंग में ग्राउंड पे फोरक लिफ्टिंग, थोड़ा हैंगर के रूफ पे, तो कई तरह का फोरक लिफ्टिंग का जो काम होता है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है और वो चल रहा है अभी, ठीक है। और सारा जो काम है, सारी जो प्रक्रिया है वो कंटिन्यूसली चल रही है, तो उसके लिए वेट कीजिए आप। और Atomy ने जो मैक्सिमम टाइमलाइन दी है सितंबर 20 तक, ऑलमोस्ट चार महीने हैं। अगर सारे काम पहले कंप्लीट हो गए, जो भी अंडर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है सब कुछ पहले कंप्लीट हो गए, तो पहले लॉन्च कर देंगे, कोई बात नहीं है। और आपको ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन बताई जाएगी Atomy की तरफ से कि हम उस डेट को लॉन्च कर रहे हैं। और जो भी डाटा माइग्रेशन का काम है कोरिया की वेबसाइट से इंडिया में आएगा, वो जुलाई में स्टार्ट होगा, जैसा कि मैं बता चुका हूँ पहले। केवाईसी अपडेशन का काम भी स्टार्ट होना है इससे पहले, लॉन्च फाइनल लॉन्चिंग से पहले। और जो भी करेक्ट इन्फॉर्मेशन है मिस्टर अली ने आज दी है, तो वो आप अपनी टीम को बताइए। ये Atomy बहुत जल्दी आ रही है, तो आप अपना काम करते रहिए। Atomy दूसरी सबसे बड़ी चीज़ ये बताई है कि आजकल लोकल वोकल देसी स्वदेशी चल रहा है, तो उस चीज़ पे मत जाइए आप। Atomy का कंपटीशन किसी भी इंडियन कंपनी के साथ नहीं है। Atomy का जो कंपटीशन है वो बेसिकली इंटरनेशनल कंपनीज के साथ है, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स के साथ है, ठीक है। और Atomy का जो कंपटीशन है इंडिया में जितनी भी डायरेक्ट सेलिंग की जो कंपनियां हैं, Atomy उनको एज ए ब्रोरसिस्ट की नज़र से देखती है। जितने भी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी है इंडिया की, जैसा कि हैंगल्स पार्क ने बताया कि उनका किसी भी देश की लोकल कंपनी के साथ कोई कंपटीशन नहीं है, सभी कंपनियां इंडिया की ब्रदर एंड सिस्टर की तरह काम करेंगी Atomy के साथ, और Atomy उनको ब्रो एंड सिस्टर की नज़र से देखती है सभी इंडियन कंपनीज़ को। तो Atomy का कंपटीशन सिर्फ इंटरनेशनल कंपनीज़ के साथ है और शॉपिंग मॉल्स के साथ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको दिमाग में रखनी है। और Atomy का जो फ्यूचर प्लान है दोस्तों बहुत बड़ा है, मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट, ठीक है। मेक इन इंडिया का प्लान है, बहुत ही बड़ा प्लान है। Atomy के जो एमडी है उन्होंने इशारों इशारों में बता दिया है कि Atomy का मेक इन इंडिया प्लान है, और मेगा मास्टर प्लान इंडिया के लिए ऑलरेडी रेडी कर रखा है इन्होंने। तो आप ट्रस्ट कीजिए, आने वाले टाइम में आप सारी चीज़ें देखेंगे, ठीक है। और विश्वास कीजिए, believe in make in India. तो Atomy इंडिया के अंदर प्रोडक्ट बनाएगी और Atomy believe in make in India for world, और Atomy इंडिया के प्रोडक्ट इंडिया में बनेंगे पूरे वर्ल्ड के लिए, और जीएसजीएस टेक्नोलॉजी के द्वारा मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट होगा, और जीएसजीएस टेक्नोलॉजी के द्वारा प्रोडक्ट इंडिया से दूसरे कंट्रीज में जाएंगे, जो कि बहुत बड़ी बात है दोस्तों, ठीक है। तो आज इन्होंने इसके बारे में काफ़ी कुछ बताया है, तो ये सब चीज़ें आप विश्वास कीजिए और आने वाले टाइम में सारी चीज़ें आप देखेंगे। सारी बातें मिस्टर अली एक साथ नहीं बता सकते आपको, तो वेट कीजिए टाइम का, आने वाले टाइम में बहुत अच्छी अच्छी बातें आपको जानने को मिलेंगी और आप देखेंगे, ठीक है। Atomy इंडिया का बहुत बड़ा प्लान है इंडिया को लेकर के, ठीक है। और आपको बिलीव करना है जो मेगा मास्टर प्लान है Atomy इंडिया का इंडियंस के लिए, तो आप फ्यूचर में उसको देखेंगे। Atomy के ऊपर विश्वास कीजिए। अभी आप अपनी और अपने फैमिली की हेल्थ का ख्याल रखिए, अगर आप ठीक रहेंगे तो आगे बिजनेस कर पाएंगे और बहुत ही अच्छी सक्सेस यहाँ पे ले पाएंगे। Atomy का जो प्लेटफॉर्म है बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है ये, तो विश्वास करके Atomy के एमडी मिस्टर अली के साथ रहिए आप, जो भी उन्होंने गाइडलाइन दी है उसको फॉलो कीजिए और आप अपनी टीम में बताइए सारी की सारी चीज़ें। तो मैं आशा करता हूँ कि ये जानकारी दोस्तों आपको पसंद आई होगी और आपके मैक्सिमम डाउट आज यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। और ये टाइम है आपको अपनी मास्टरशिप फोकस करने का, आप अपनी टीम बनाइए ताकि आपकी टीम से मैक्सिमम लोग मास्टरशिप लेवल्स अचीव कर सकें। और अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो इसको आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपकी, आपको और आपकी पूरी टीम को Atomy की ग्लोबल इन्फॉर्मेशन मिलती रही है। और अगर आप Team Warrior के साथ ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं हमें, और सोशल मीडिया पे आप हमारे जो लिंक्स दिए गए उन पे आप हमें फॉलो कीजिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।